अब घर बैठे कीजिए जियोग्राफी ऑप्शनल आईएएस की पूरी तैयारी। जुड़िए हमारे ऑनलाइन बैच से। इसमें मिलेंगे आपको 500 प्लस लेक्चर्स, समय समय पर टेस्ट सीरीज तथा 24 घंटे की कॉल सपोर्ट। एडमिशन के लिए दिए गए नंबर पर कॉल या मिस्ड कॉल करें। क्या आपका भी सपना है कि आप आईएएस बन के देश की सेवा कर सके? अगर आपका जवाब हाँ है तो इस वीडियो के जरिए हम आपको बताएंगे आईएएस का फॉर्म भरने से लेकर आईएएस बनने तक का सफर। इतने बड़े पद के लिए सही व्यक्ति का चुनाव होना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। इसीलिए यूपीएससी परीक्षा का आयोजन इस प्रकार से किया गया है कि इसमें सिर्फ टैलेंटेड पर्सन का ही चयन हो। हर वर्ष यूपीएससी परीक्षा में लगभग 10 लाख लोग परीक्षा का फॉर्म भरते हैं, लेकिन उनमें से केवल 6 लाख लोग ही परीक्षा में बैठते हैं और उसमें से केवल 1000 लोगों का ही चयन होता है। ये भारत देश की सबसे बड़ी सरकारी नौकरी है। सबसे पहले बात करते हैं नोटिफिकेशन के बारे में। हर साल यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन फरवरी के महीने में सिविल सर्विसेज का विज्ञापन प्रकाशित करता है, जिसमें आईएएस के साथ साथ 24 सेंट्रल सर्विसेज के लिए भी विज्ञापन प्रकाशित किया जाता है। पिछले कुछ सालों से इस विज्ञापन में लगभग हजार सीटें विज्ञापित करी जाती है और अंतिम मेरिट के अनुसार सभी चयनित विद्यार्थियों को उनके क्रम अनुसार सर्विसेज प्रदान की जाती है। आज के वीडियो में हम कुछ विशेष पक्षों पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि यूपीएससी परीक्षा क्या है, यूपीएससी परीक्षा के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, कितनी उम्र तक हम यूपीएससी की परीक्षा का फॉर्म भर सकते हैं, यानी एज क्या होनी चाहिए, यूपीएससी परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है, यूपीएससी परीक्षा का पिछले वर्ष का कट ऑफ कितना था। इन प्रमुख बिंदुओं पर आज का हमारा वीडियो निर्भर है। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि यूपीएससी परीक्षा है क्या। यूपीएससी का पूरा नाम लोक संघ सेवा आयोग है। लोक संघ सेवा आयोग द्वारा सिविल सेवा परीक्षा का आयोजन किया जाता है। सिविल सेवा परीक्षा भारत की एक प्रतियोगी परीक्षा है, जिसके परिणाम के आधार पर भारत सरकार केंद्रीय व राज्य प्रशासन के लिए सिविल सेवाओं के अधिकारी, जिलाधिकारी, पुलिस अधिकारी चुने जाते हैं। इसके आधार पर भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय वन सेवा, भारतीय पुलिस सेवा, अन्य सिविल सेवाओं के लिए भारतीय युवाओं का चयन इस परीक्षा के माध्यम से किया जाता है। प्रतिवर्ष संघ लोक सेवा आयोग निम्नलिखित सेवाओं में अधिकारियों के चयन के लिए एक परीक्षा आयोजित करता है। ये सेवाएं इस प्रकार है: All India Service, Group A services, Group B services. आइए हम जानते हैं यूपीएससी पोस्ट्स और टाइप्स ऑफ सिविल सर्विसेज। सबसे पहले आता है ऑल इंडिया सर्विसेज। इसके अंतर्गत Indian Administrative Service IAS, Indian Police Services IPS और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज आईएफएस आता है।
दूसरे चरण में आता है ग्रुप ए सर्विसेज। इसके अंतर्गत निम्नलिखित सेवाएं होती हैं जिनमें छात्रों का चयन होता है। आप इस चार्ट के माध्यम से समझ सकते हैं। तीसरे चरण में हम बात करते हैं ग्रुप बी सर्विसेज। इसके अंतर्गत armed forces headquarter civil service officer, Pondicherry civil service and police service officer आते हैं। आइए अब जानते हैं कि यूपीएससी परीक्षा का फॉर्म भरने के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी शैक्षिक योग्यता क्या होनी चाहिए। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी को मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय से स्नातक पास होना अनिवार्य है। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में वे छात्र भी आवेदन कर सकते हैं जो अपीयरिंग कैंडिडेट है, अर्थात जो स्नातक के अंतिम वर्ष में है। नंबर ऑफ अटेम्प्ट यानी यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा आप कितनी बार दे सकते हैं। सामान्य श्रेणी के लिए यूपीएससी परीक्षा में छह बार अपीयर होने का प्रावधान है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए नौ बार तथा अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए कोई सीमा तय नहीं की गई है। एज लिमिट। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी की आयु सीमा सामान्य वर्ग के लिए न्यूनतम 21 वर्ष तथा अधिकतम 32 वर्ष है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए न्यूनतम 21 वर्ष तथा अधिकतम 35 वर्ष है तथा अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए न्यूनतम 21 वर्ष तथा अधिकतम 37 वर्ष है। राष्ट्रीयता। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा में भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय वन सेवा, भारतीय पुलिस सेवा के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थी को भारत का नागरिक होना अनिवार्य है। किंतु यूपीएससी सिविल सेवा की अन्य सभी सेवाओं के लिए भारत के नागरिक, नेपाल के नागरिक, भूटान के नागरिक, तिब्बत के शरणार्थी जो 1 जनवरी उन्नीस सौ बासठ से पहले भारत आए हैं, वे आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा प्रणाली। यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा तीन चरणों में आयोजित की जाती है। पहला प्रारंभिक परीक्षा, दूसरा मुख्य परीक्षा एवं अंतिम चरण में छात्रों का साक्षात्कार या व्यक्तित्व परीक्षण किया जाता है। प्रारंभिक परीक्षा के इस चरण में दो पेपर होते हैं। पहला सामान्य अध्ययन और दूसरा सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक में कुल सौ प्रश्न होते हैं जो 200 अंक के होते हैं। कुल समय दो घंटा होता है तथा नेगेटिव मार्क्स एक तिहाई होता है। सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो सी सेट में कुल अस्सी प्रश्न होते हैं जो 200 अंक के होते हैं। कुल समय दो घंटा होता है तथा नेगेटिव मार्क्स एक तिहाई होता है। मुख्य परीक्षा में नौ प्रश्न पत्र होते हैं। इसमें दो प्रश्न पत्र केवल क्वालिफाइंग होते हैं और सात प्रश्न पत्र को अंतिम चयन की सूची में जोड़ा जाता है। इन सात प्रश्न पत्रों में दो प्रश्न पत्र वैकल्पिक के होते हैं। आप इस चार्ट के माध्यम से समझ सकते हैं।
इंटरव्यू। परीक्षा के इस अंतिम चरण में छात्रों का साक्षात्कार लिया जाता है। आइए अब जानते हैं कि यूपीएससी परीक्षा के प्रीवियस ईयर का कट ऑफ कितना था। आप इस चार्ट के माध्यम से समझ सकते हैं। इसी के साथ आज का हमारा पॉडकास्ट समाप्त हुआ। अगले पॉडकास्ट में हम एक नए टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। इसी तरह के पॉडकास्ट हमेशा पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।